मिनी मुंबई के नाम से जाने जाने वाले indore शहर में लगातार धोखाधड़ी के मामले सामने आ रहे हैं। धोखेबाज लोग भोले भाले लोगों का अपना शिकार बना रहे हैं। फर्जी कंपनी के नाम से शेयर मार्केट में अधिक मुनाफा कमाने का झूठ बोलकर एक लाख बीस हजार रुपए की ठगी करने वाली गैंग के एक सदस्य को क्राइम ब्रांच ने गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल क्राइम ब्रांच ने कार्रवाई कर इंटरनेशनल शेयर बाजार फॉरेक्स फैक्ट्री के नाम से संचालित की जा रही नकली कंपनी का भांडाफोड़ कर गैंग के एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है, जो लोगों को दुगना मुनाफा दिलाने के नाम पर झांसे में लेकर उनके साथ धोखाधड़ी करता था। आरोपियों द्वारा रुपए के लेन देन के लिए किसी अन्य व्यक्ति के बैंक खाते और एटीएम कार्ड का दुरुपयोग करता था। indore क्राइम ब्रांच को फरियादी के द्वारा अपने साथ शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट के नाम पर एक लाख बीस हजार रुपए की शिकायत आई थी, जिसके बाद क्राइम ब्रांच ने कंपनी पर कार्रवाई कर गैंग के सदस्य ऐरावत सिंह उर्फ सुशांत निवासी सीहोर को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए आरोपी के विरुद्ध थाना अपराध शाखा ने कई धाराएं लगाते हुए मामला पंजीबद्ध कर उससे पूछताछ शुरू कर दी है।
हमको साइबर हेल्पलाइन पे indore के निवासी के द्वारा शिकायत की गई थी कि उनको फॉरेक्स ट्रेडिंग में निवेश के नाम पे उनसे एक लाख बीस हज़ार रुपये ले लिए गए हैं और फॉरेक्स फैक्ट्री नाम की वेबसाइट जो है वहाँ पे उनका एक खाता खुलवाया गया है और उस उसमें जो है उनको निवेश के लिए पैसे लिए गए हैं, जबकि उनको कोई भी निवेश या कोई भी उनको किस तरह से कोई प्रॉफिट या कोई एंड रिजल्ट नहीं मिला है। इसमें हमने शिकायत में जांच करी और उसमें पाया कि देवास से एक गिरोह इसमें संचालित था, जो कि फॉरेस्ट फैक्ट्री एक पॉपुलर वेबसाइट को इस्तेमाल करते हुए उसमें जो है झांसा दे रहा था। इसमें एक व्यक्ति को भी पकड़ा गया है, इसमें और भी लोग हैं और इस गैंग के द्वारा फर्जी सिमें और फर्जी बैंक अकाउंट का उपयोग भी किया गया है, तो उस संबंध में भी आगे विवेचना क्राइम ब्रांच में चल रही है।